ओम शान्ती 21 नवंबर 2024 के इश्वरिय महावाक्य पहले एक नजर मुरली के मुख्य पॉइंट्स पर बाबा ने कहा हरे को अपनी जांच करनी है कि हम कहां तक बाप को याद करते हैं मूल बात है ही याद करने की बाबा और कोई तकलीफ नहीं देते सिर्फ एक फर्मान देते हैं याद में रहो तो बहुत शक्ती मिलेगी क्योंकि बाप है सर्व शक्ती मान तुम्हें और कोई तरफ का विचार भी नहीं करना जाहिए बाबा ने कहा जीवन मुक्ती का सारा मदार पढ़ाई पर है और मुक्ती का मदार याद पर जितना बाप को याद करेंगे और पढ़ाई पर ध्यान देंगे उतना उच नंबर में मरतबा पाएंगे इसलिए कुछ भी प्रशनादी पूछने में टाइम वेस्ट नहीं करना जाहिए बाप तो युक्ती बताते हैं चाहे कहीं भी जाओ तुम बस याद में रहो बाबा तुमको रुहानी धंदा देते हैं सबको ज्यान की भूंभू करते रहो आखरिन जाग पड़ेंगे जाएंगे कहां तुम्हारे पास ही आते जाएंगे लास्ट में बाबा ने कहा जो भी सुनते हो उस पर मन्थन जलना जाहिए ज्यान की बातों पर खूब विचार करो कोई की गलानी वपाप करमादी कुछ ना हो हर एक बच्चे को अंतर मुखी बन अपने को देखना जाहिए कि हम कैसे बने हैं बाबा को कितना समय याद करते हैं बाब से इतने दिल लग जाए जो याद कभी भूले ही नहीं अब सुनते हैं महावाक्ष्यों को विस्तार से बाबा ने कहा मेठे बच्चे तुम्हें अब टीचर बन सब को मन वशीकर्ण मंत्र सुनाना है यह तुम सब बच्चों की ड्यूटी है प्रश्न बाबा किन बच्चों का कुछ भी स्विकार नहीं करते हैं उत्तर जिन्हें अहंकार है मैं इतना देता हूं मैं इतनी मदद कर सकता हूं बाबा उनका कुछ भी स्विकार नहीं करते बाबा कहते मेरे हाथ में चाबी है चाहे तो मैं किसी को गरीब बनाऊं, चाहे किसको सहुकार बनाऊं। यह भी ड्रामा में राज है, जिन्हें आज अपनी सहुकारी का घमंड है, वहे कल गरीब बन जाते और गरीब बच्चे बाप के कारिये में अपनी पाई-पाई सफल कर सहुकार बन जाते हैं। ओम शान्ती। यह तो रुहानी बच्चे जानते हैं कि बाप आये हैं हमको नई दुनिया का वर्सा देने। यह तो बच्चों को पक्का है ना कि जितना हम बाप को याद करेंगे उतना पवित्र बनेंगे। जितना हम अच्छा टीचर बनेंगे उतना उंच पद पाएंगे। बाप तुम्हें टीचर के रूप में पढ़ाना सिखाते हैं। तुम को फिर औरों को सिखाना है। तुम पढ़ाने वाले टीचर जरूर बनते हो। बागी तुम कोई का गुरु नहीं बन सकते हो। सिर्फ तुम कोई को बाप का परीजय देते हो, तो उनका भी फडज है. बाप को याद करना टीचर रूप में सुरिष्टी चक्र की नौलेज देनी पड़ती है बाप को जरूर याद करना पड़े बाप की याद से ही पाप मिट जाने है बच्चे जानते हैं हम पाप आत्मा है इसलिए बाप सब को कहते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, तो तुम्हारे पाप मिट जाएंगे। बाप ही पतित पावन है। युक्ती बताते हैं। मिठे बच्चे, तुम्हारी आत्मा पतित बनी है। जिस कारण शरीर भी पतित बना है। पहले तुम पवित्र थे, अभी तुम अपवित्र बने हो। अब पतित से पावन होने की युक्ती तो बहुत सहद समझाते हैं। बाप को याद करो, तो तुम पवित्र बन जाएंगे। उठते, बैठते, चलते, बाप को याद करो। वो लोग गंगा सनान करते हैं, तो गंगा को याद करते हैं। समझते हैं, वह पतित पावनी है. गंगा को याद करने से पावन बन जाना है. परंतु बाप कहते हैं, कोई भी पावन बन नहीं सकते हैं. पानी से कैसे पावन बनेंगे? बाप कहते हैं मैं पतित पावन हूँ हे बच्चों देहे सहित देह के सब धर्म छोड़ मुझे याद करने से तुम पावन बन फिर से अपने घर मुक्तिधाम पहुँच जाएंगे सारा कल्प घर को भूले हो बाप को सारा कल्प कोई जानता ही नहीं है एक ही बार बाप खुद आकर अपना परिजय देते हैं इस मुख दवारा इस मुख की कितनी महिमा है गव मुख कहते हैं न वह गव तो जानवर है यह है मनुष्य की बात तुम जानते हो यह बड़ी माता है जिस माता दवारा शुब बाबा तुम सब को एडोप्ट करते हैं तुम अभी बाबा बाबा कहने लगे हो बाप भी कहते हैं इस याद की यात्रा से ही तुम्हारे पाप कटने है बच्चे को बाप याद पड़ जाता है ना उसकी शकल आदी दिल में बैठ जाती है तुम बच्चे जानते हो जैसे हम आत्मा है वैसे वह परमात्मा है शकल में और कोई फर्क नहीं है शरीर के संबंद में तो फीचर साधी अलग है बाकी आत्मा तो एक जैसी ही है जैसे हमारी आत्मा वैसे बाप भी परमात्मा है तुम बच्चे जानते हो, बाप परमधाम में रहते हैं, हम भी परमधाम में रहते हैं, बाप की आत्मा और हमारी आत्मा में और कोई फर्क है नहीं, वह भी बिंदी है, हम भी बिंदी हैं, यह ग्यान और कोई को है नहीं, तुमको ही बाप ने बताया है, बाप के लिए भी क् रामा प्लैन अनुसार भक्ति मार्ग में बाप के नाम, रूप, देश, काल को भूल जाते हैं। तुम भी भूल जाते हो, आत्मा अपने बाप को भूल जाते हैं। बच्चा बाप को भूल जाता है, तो बाकी क्या जानेंगे। गोया निधनके हो गए, धनी को याद ही नहीं करते हैं, धनी के पार्ट को ही नहीं जानते हैं, अपने को भी भूल जाते हैं, तुम अच्छी रिती जानते हो, बरोबर हम भूल गए थे, हम पहले ऐसे देवी देवता थे, अब जानवर से भी बदतर हो गए हैं, मुख्ये तो हम अपने आत्मा को भी भूले हुए हैं अब रियलाइज कोन करावे कोई भी जीव आत्मा को यह पता नहीं होगा कि हम आत्मा क्या है कैसे सारा पार्ट बजाते है हम सब भाई-भाई है यह ग्यान और कोई में नहीं है इस समय सारी स्रिस्टी ही तमो प्रधान बन चुकी है ज्यान नहीं है तुम्हारे में अब ज्यान है बुद्धी में आया है हम आत्मा इतना समय अपने बाप की गलानी करते आये हैं गलानी करने से बाप से दूर होते जाएंगे सीढ़ी नीचे उतरते गए हैं ड्रामा प्लेन अनुसार मूल बात हो जाती है बाप को याद करने की बाप और कोई तकलीफ नहीं देते हैं बच्चों को सिर्फ बाप को याद करने की तकलीफ है बाप कभी बच्चों को कोई तकलीफ दे सकते हैं क्या? ला नहीं कहता बाप कहते हैं, मैं कोई भी तकलीफ नहीं देता हूं कुछ भी प्रयशनारी पूछते हैं कहता हूं, इन बातों में टाइम वेस्ट क्यों करते हो बाप को याद करो, मैं आया ही हूं, तुमको ले जाने इसलिए तुम बच्चों को याद की यत्रा से पावन बनना है बस मैं ही पतित पावन बाप हूं बाप युक्ति बताते हैं कहां भी जाओ बाप को याद करना है 84 के चक्र का राज भी बाप ने समझा दिया है अब अपनी जांच करनी है कहां तक हम बाप को याद करते हैं बस और कोई तरफ का विचार नहीं करना है यह तो most easy है बाप को याद करना है बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो automatically मा बाप को याद करने लग पड़ता है तुम भी समझो हम आत्मा बाप के बच्चे हैं याद क्यों करना पड़ता है क्यूंकि हमारे उपर जो पाप चड़े हुए है वह इस याद से ही खत्म होंगे इसलिए गायन भी है एक सेक्ड में जीवन मुक्ती जीवन मुक्ती का मदार पढ़ाई पर है और मुक्ती का मदार याद पर है जितना तुम बाप को याद करेंगे और पड़ाई पर ध्यान देंगे तो उँच नंबर में मर्तबा पाएंगे धन्दा आदी तो भल करते रहो बाप कोई मना नहीं करते धन्दा आदी जो तुम करते हो वह भी दिन रात याद रहता है ना तो अब बाप यह रूहानी धन्दा देते हैं अपने को आत्मा समझ मुझे याद करो और चुरासी के चक्र को याद करो मुझे याद करने से ही तुम सतोप्रधान बनेंगे यह भी समझते हो अभी पुराना चोला है फिर सतोप्रधान नया चोला मिलेगा अपने पास बुद्धी में तंत रखना है जिससे बहुत फाइदा होना है जैसे स्कूल में सबजेक्ट तो बहुत होते हैं फिर भी इंग्लिश पर मार्क अच्छी होती हैं क्योंकि इंग्लिश है मुख्य भाषा उन्हों का पहले राज्य था इसलिए वह जास्ती चलती है अभी भी भारतवासी कर्जदार है भल कोई कितने भी धनवान है परंतु बुद्धी में यह तो है न कि हमारे राज्य के जो हैड्स हैं वह कर्जदार हैं गोया हम भारतवासी कर्जदार हैं प्रजा जरूर कहेगी ना हम कर्जदार हैं यह भी समझ जाहिए ना क्योंकि तुम राजाई स्थापन कर रहे हो तुम जानते हो हम सभी इन सब करजों से छूट कर सोलवेंट बनते हैं फिर आधा कल्प हम कोई से भी करजा उठाने वाले नहीं हैं कर्जदार पतित दुनिया के मालिक हैं अभी हम कर् हमारा भारत ऐसा है गाते हैं ना तुम बच्चे जानते हो हम बहुत सहुकार थे परिजादे परिजादियां थे यह याद रहता है हम ऐसे विश्व के मालिक थे अभी बिलकुल कर्जदार और पतित बन पड़े हैं यह खेल की रिजल्ट बाप बतला रही हैं रिजल्ट क्य तुम बच्चों को स्मृति आई है, सत्युग में हम कितने सहुकार थे, किसने तुमको सहुकार बनाया, बच्चे कहेंगे, बाबा, आपने हमको कितना सहुकार बनाया था, एक बाप ही सहुकार बनाने वाला है, दुनिया इन बातों को नहीं जानती, लाखों वर्ष कह देने से सब भूल गए हैं कुछ नहीं जानते हैं तुम अभी सब कुछ जान गए हो हम पदमा पदम सहुकार थे बहुत पवित्र थे बहुत सुखी थे वहाँ जूट पापादी कुछ होता नहीं सारे विश्व पर तुम्हारी जीत थी गायन भी है शुबाबा आप जो देते हो वह और कोई दे नहीं सकता कोई की ताकत नहीं जो आधा कल्प का सुख दे सके बाप कहते हैं भक्ती मार्ग में भी तुमको बहुत सुख अपार धन रहता है कितने हीरे जवाहर थे जो फिर पि देखने में नहीं आती है तुम फर्क देखते हो ना तुम ही पुज्य देवी देवता थे फिर तुम ही पुजारी बने हो आपे ही पुज्य आपे ही पुजारी बाप कोई पुजारी नहीं बनते हैं परन्तु पुजारी दुनिया में तो आते हैं ना बाप तो एवर तुमको पुजारी बनाना। यह दुनिया में किसको पता नहीं है। तुम भी भूल जाते हो, रोज रोज बाप समझाते रहते हैं, बाप के हाथ में है, किसको चाहे सहुकार बनाए, चाहे गरीब बनाए, बाप कहते हैं, जो सहुकार है, उन्हों को गरीब जरूर बनना है, बनेंगे ही, उन्हों का पाल्ट ऐसा है, वे कभी ठहर न सके, धनवा बाबा क्वाण को अहंकार भी बहुत रहता है ना मैं फलाना हूं यह हमको है घमंड तोड़ने के लिए बाबा कहते हैं यह जब आएंगे देने के लिए तो बाबा कहेंगे दरकार नहीं है यह अपने पास रखो जब जरूरत होगी तो फिर ले लेंगे क्योंकि देखते हैं क आमका नहीं है, अपना घमन्ड है, तो यह सब बाबा के हाथ में है ना, लेना वन्न लेना, बाबा पैसे क्या करेंगे, दरकार नहीं, यह तो तुम बच्चों के लिए मकान बन रहे हैं, आकर के बाबा से मिल कर ही जाना है, सदायव तो रहना नहीं है, पैसे की क्या दरकार रहेगी कोई लशकर वे तोपें आदी तो नहीं चाहिए तुम विश्व के मालिक बनते हो अभी युद्ध के मैदान में हो तुम और कुछ भी नहीं करते हो सिवाए बाप को याद करने के बाप ने फर्मान किया है मुझे याद करो तो इतनी शक्ती मिलेगी यह तुमारा धर्म बहुत सुख देने वाला है बाप है सर्व शक्ती मान तुम उनके बनते हो सारा मदार याद की यात्रा पर है यहां तुम सुनते हो फिर उस पर मन्थन चलता है जैसे गाएं खाना खाकर फिर उगारती है मुख चलता ही रहता है तुम बच्चों को भी कहते हैं ज्यान की बातों पर खूब विचार करो बाबा से हम क्या पूछें बाप तो कहते हैं मनमनाभव जिससे ही तुम सतोप्रधान बनते हो यह एम उबजेक्ट सामने है तुम जानते हो सर्वगुण संपन सोलह कला संपन बनना है यह आटोमेटिकली अंदर में आना जाहिए कोई की गलानीव पाप करमादी कुछ भी ना हो कोई भी तुमको उल्टा करम नहीं करना जाहिए नमबर वन है यह देवी देवता ही पुरुशार्थ से उंच पदपाया है न उन्हों के लिए गाया जाता है अहिंसा परमो देवी देवता धर्म किसको मारना यह हिंसा होई न बाप समझाते हैं तो फिर बच्चों को अंतर मुखो अपने को देखना है हम कैसे बने हैं बाबा को हम याद करते हैं कितना समय हम याद करते हैं इतने दिल लग जाए जो यह याद कभी भूले ही नहीं अब बेहद का बाप कहते हैं तुम आत्माई मेरी संतान हो सो भी तुम अनादी संतान हो वह जो आशिक माशुक होते हैं उन्हों की है जिस्मानी याद जैसे सक्षात कार होता है फिर गुम हो जाते हैं वैसे वह भी सामने आ जाते हैं उस खुशी में ही खाते पीते याद करते रहते हैं तुम्हारे इस याद में तो बहुत बल है एक बाप को ही याद करते रहेंगे और तुमको फिर अपना पुष्य याद आएगा, विनाश का सक्षात कार भी होगा, आगे चल जल्दी जल्दी विनाश का सक्षात कार होगा, फिर तुम कह सकेंगे कि अभी विनाश होना है, बाप को याद करो, बाबा ने यह सब कुछ छोड़ दिया ना, कुछ भी पिछाडी में याद ना आए, उसमें ही बड़ी महनत करनी है, घड़ी घड़ी बाप को भूल जाते हैं, क्योंकि यह बड़ी महीन चीज है, मिसाल जो देते हैं सर्प का, ब्रहमरी का, वह सब इस समय की हैं, ब्रहमरी कमाल करती है ना, उनसे तुम्हारी कमाल जास्ती है, बाबा लिखते है ना, ज्यान की भूंभूं करते रहो, आखरीन जाग पड़ेंगे, जाएंगे कहां, तुम्हारे पास ही आते जाएंगे, एड होते जाएंगे, तुम्हारा नामाचार होता जाएगा, अभी तो तुम थोड़े होना, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, धारना के लिए मुख्ये सार, पहला पॉइंट ज्यान का खुब विचार सागर मन्थन करना है जो सुना है उसे उगारना है अंतर मुखो देखना है कि बाप से ऐसे दिल लगी हुई है जो वह कभी भूले ही नहीं दूसरा कोई भी प्रशनादी पूछने में अपना टाइम वेस्ट न कर याद की यात्रा से स्व्यम को पावन बनाना है अंत समय में एक बाप की याद के सिवाई और कोई भी विचार न आए यह अभ्यास अभी से करना है आज का वर्दान द्रिड संकल्प रूपी व्रत दवारा व्रितियों का परिवर्तन करने वाले बाबा ने कहा माहान बनने का मुख्य आधार है पवित्रता इस पवित्रता के व्रत को प्रतिग्य के रूप में धार्ण करना अर्थात माहान आत्मा बनना कोई भी द्रिड संकल्प रूपी व्रत व्रिती को बदल देता है पवित्रता का व्रत लेना अर्थात अपनी व्रिती को स्रेष्ठ बनाना व्रत रखना अर्थात स्थुल रिती से परहेज करना मन में पक्का संकल्प लेना तो पावन बनने का व्रत लिया और हम आत्मा भाई भाई हैं यह ब्रदर हुड की वृती बनाई, इसी वृती से ब्रहमन महान आत्मा बन गए। स्लोगन व्यर्थ से बचना है, तो मुख पर द्रिड संकल्प का बटन लगा दो। अच्छा, ओम शांती, आज से संजीवनी बूटी नाम की एक नई सीरीज शुरू की गई है। साकार मुर्लियों पर आधारित इस चिंतन को सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें।